हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं The Clause. और फ्रेंड्स, जैसा आप जानते हैं Clause में हम नाउन Clause, एडजेक्टिव Clause को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो आज के lecture में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एडवर्ब Clause और उसके वेरियस काइंड्स। बहुत सारे एग्जाम्पल्स के साथ आपको ये Clause है, इसको हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं। तो चलिए friends, without wasting any time let's start. बात करते हैं आज एडजेक्टिव एडवर्ब Clause की। देखिए, नाम से पता लग रहा है, जब कोई सब ऑर्डिनेट Clause किसी एडवर्ब का काम करती है तो वो कहलाती है एडवर्ब Clause। क्लियर फ्रेंड्स? और फंक्शन क्या हो गया इसका? एडवर्ब। और देखिए, अगर बात अगर आप एडवर्ब की करें तो एडवर्ब क्या होती है? Adverb is a word. Adverb वो शब्द होता है जो क्वालिफाई करता है या मॉडिफाई करता है किसी एडजेक्टिव को, किसी वर्ब को या अनदर एडवर्ब को। क्लियर? तो एडवर्ब तो डिटेल में हम नहीं पढ़ेंगे यहाँ, लेकिन एडवर्ब क्या है? जो एडजेक्टिव, वर्ब या किसी दूसरी एडवर्ब की विशेषता बताए, ऐसा शब्द एडवर्ब कहलाता है। तो यहाँ जो एडवर्ब Clause है उसके जो वेरियस काइंड्स हैं उनमें देखें कौन-कौन से हैं, कौन-कौन सी तरह से वो यूज़ की जा सकती है। सबसे पहले यूज़ होती है कंपैरिजन। कंपैरिजन के बाद आता है कंडीशन, कॉन्ट्रास्ट, मैनर। यानी कंपैरिजन तुलना के रूप में, कंडीशन होती है शर्त, कहीं शर्त वाली बात होती है, कॉन्ट्रास्ट होता है विरोध, और मैनर होता है कोई ढंग या विधि। इसके अलावा आपका पर्पस, प्लेस, पर्पस यानी उद्देश्य के लिए यूज होती है, प्लेस यानी स्थान के लिए यूज होती है, reason, result and time. Reason कोई कारण के लिए, क्लियर फ्रेंड्स? और रीजन के लिए, रीजन के बाद बात करें टाइम यानी समय के सेंस में यूज होती है, और इसके बाद रिजल्ट यानी परिणाम के लिए यूज होती है। क्लियर? तो क्या क्या हुआ? Comparison, condition, contrast, manner, purpose, place, reason, time and result. अब इनको हम डिटेल में बात करें। सबसे पहले हम बात कर लें एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन की। एडवर्ब ऑफ कंपैरिजन, देखिए कंपैरिजन का मतलब तुलना, सीधा सा सेंस है कि ये तुलना के लिए यूज़ होती है और इसमें जो कंजंक्शंस यूज़ होते हैं वो यूज़ होते हैं जैसे आप कहिए एज एज और सो एज जैसे कंजंक्शंस को यहाँ यूज़ किया। एक एग्जाम्पल लीजिए, जैसे कहिए रीता इज क्लेवर और कविता इज नॉट क्लेवर। आपने कहा रीता क्लेवर है और जो कविता है वो क्लेवर नहीं है, यानी Rita is cleverer than Kavita. तो यहाँ जो आपको ये Clause दिख रही है Rita is cleverer than Kavita, तो यहाँ जो तुलना हो गई वो कविता के और रीता के बीच में एक कंपैरिजन के लिए यहाँ यूज किया गया है। क्लियर? या Kavita is not so cleverer as Rita, so clever as Rita. अब यहाँ जो आपने यूज किया, यहाँ सो एज को यूज करके बना दिया, और यहाँ जो आपने डिग्री यूज की यहाँ देन, देन को यूज करके आपने सेंटेंस को यहाँ बना दिया। क्लियर? तो यहाँ हम देन से, एज एज से और सो एज से, ये जो ऐसे कंजंक्शंस हैं जिनकी मदद से हम किसी भी एडवर्ब में क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? अब बात कर लेते हैं कंडीशन की। कंडीशन क्या होती है? शर्त होती है। एडवर्ब ऑफ कंडीशन, यानी यहाँ जो दिखेगा आपको, यहाँ वो कंजंक्शंस दिखेंगे जो यूज होते हैं किसी शर्त के लिए। अब शर्त के लिए जैसे आपके पास यूज हो रहा है अनलेस, अनटिल यूज होता है, अनलेस यूज होता है, ये किसके लिए यूज होता है? कई बार ये जो यूज करते हैं आप किसके लिए यूज करते हैं? कंडीशन के लिए यूज करते हैं। क्लियर? यानी जब तक कि नहीं। तो जैसे एक एग्जाम्पल लीजिए, यू विल बर्न। अच्छा, इसमें इफ का भी यूज होता है। क्या इफ का भी आप यूज कर सकते हैं? If you touch the fire you will burn. Clear? कि अगर आप फायर को टच करेंगे तो क्या होगा, आप बर्न हो जाएंगे। क्लियर? आप जल जाएंगे। कब जल जाएंगे? जब फायर को आप टच करेंगे। You will not get care, you will not get care unless you cover the health. कि जब तक आप हेल्थ कवर नहीं लेते तब तक you will not get care, आपको केयर नहीं मिलेगी, आपको इलाज नहीं मिलेगा। कब तक नहीं मिलेगा? जब तक कि आप, अ, जो हेल्थ कवर है वो नहीं ले-, लेते। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ क्या दिख रहा है आपको? आपको दिख रहा है कंडीशन, और कंडीशन के लिए जो Clause हमने यूज़ की उसमें जो कंजंक्शन है हमारे पास इफ, अनटिल, अनलेस। जैसे कंजंक्शंस की मदद से हम क्या बना रहे हैं, Clause को एडवर्ब Clause बना रहे हैं, ये एडवर्ब Clause बन रही है। और क्लियर कि और किस फंक्शन में है, एडवर्ब ऑफ कंडीशन का यहाँ काम ये कर रही है। तो आई होप समझ पा रहे होंगे। चलिए नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। बात कर लेते हैं कॉन्ट्रास्ट की, एडवर्ब ऑफ कॉन्ट्रास्ट। तो कॉन्ट्रास्ट का मतलब होता है फ्रेंड्स विरोध। अगर यहाँ विरोध कहीं दिखाई दे रहा है तो विरोध शो करने वाले जो कंजंक्शंस हैं उनकी मदद से यहाँ क्या है, विरोध दिखाया जाता है। इसमें आपके पास यूज होता है दो और ऑल्दो। हालांकि दो और ऑल्दो के यूज में कोई अंतर नहीं है, ऑल्दो यद्यपि और दो यद्यपि। क्लियर? और एक्चुअल में होता क्या है, ऑल्दो के साथ आप यट का प्रेफर करना, यट को प्रेफर करना पसंद करते हैं और दो के साथ नहीं करते। जैसे आप कहिए कि although my father is poor he is not dishonest. Although, although my father is poor yet he is not dishonest. Clear? कि यद्यपि मेरे पिताजी गरीब हैं, although my father is poor yet फिर भी ही इज नॉट डिसऑनेस्ट, वो डिसऑनेस्ट नहीं है। क्लियर? या आप कहिए though my father is poor he is not dishonest. Clear? तो यहाँ दो से भी सेंटेंस को यहाँ बना सकते हैं, दो माय फादर, बाकी सब अब यट यहाँ आपको यूज नहीं करना, ही इज नॉट डिसऑनेस्ट।
Clear friends? अच्छा, एक चीज और है यहाँ, अगर यहाँ दो और ऑल्दो का यूज हुआ। अब आगे बढ़े, अगर, अ, मैनर की बात करें तो मैनर में हमें दिखाई देगा ढंग, एडवर्ब ऑफ मैनर, यानी यहाँ किसी कार्य को करने का जो ढंग है, तरीका है, वो दिखाई देता है। जैसे आप कहिए कंजंक्शन यहाँ आप यूज करेंगे एज और एज इफ, इनकी हेल्प से आप क्या करते हैं, एडवर्ब ऑफ मैनर को शो करते हैं। जैसे आप कह दीजिए कि I followed as my doctor advised, कि मैंने फॉलो किया, क्या फॉलो किया, I followed as my doctor advice, जैसा कि मेरे डॉक्टर ने मुझे सलाह दी थी वैसा मैंने फॉलो किया। Clear friends? और my grandfather saves money as if he were a miser. मेरे ग्रैंडफादर पैसा बचाते हैं, ऐसे बचाते हैं जैसा लगता है कि जैसे वो कोई माइजर हो। Clear friends? और इसके बाद बात करेंगे हम पर्पस की, और पर्पस के बाद बात करेंगे प्लेस की। तो ये क्लियर हुए दोनों, कॉन्ट्रास्ट और मैनर। तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। बात कर लें adverb of purpose. Adverb of purpose, जब पर्पस की बात होती है, उद्देश्य की बात होती है, तब कुछ कंजंक्शंस हम यूज करते हैं, जैसे आप कह देते हैं सो that, ताकि, और लेस्ट, ऐसा ना हो कि। जैसे आप कह दीजिए कि go fast to the college lest you should be late, you should be late, कि आप क्या कीजिए, गो फास्ट, तेज चलिए, ऐसा ना हो कि आप लेट हो जाए। और एक चीज़ और है फ्रेंड्स, जहाँ भी लेस्ट होता है, लेस्ट के बाद हमेशा शुड का यूज होता है। क्लियर? और आप दूसरे एग्जाम्पल लीजिए, जैसे my friend works hard, my friend works hard so that He may get a job. मेरा फ्रेंड जो है वो मेहनत करता है, सभी मेहनत करते हैं ताकि he may get a job, ताकि उसको एक जॉब मिल जाए। क्लियर? तो सो that का हमने यूज़ किया किसके सेंस में, ताकि के लिए, ताकि कह दीजिए। और लेस्ट यूज़ करते हैं हम ऐसा ना हो कि, और ये बताते हैं किसको, पर्पज को, उद्देश्य को। इसके बाद बात करते हैं एडवर्ब ऑफ प्लेस की। प्लेस, प्लेस यानी कोई स्थान, किसी स्थान का भाव अगर होता है तो वहाँ कुछ कंजंक्शंस हम यूज़ करते हैं, जैसे हम कह देते हैं वेयर और वेयर एवर। क्लियर? यानी जहाँ और जहाँ कहीं, इन दोनों की मदद से हम एडवर्ब ऑफ प्लेस का यूज़ करते हैं। जैसे हम कह दीजिए कि आवर, हम कह सकते हैं कि our PM welcomed wherever he went, कि हमारे पीएम का वेलकम किया गया जहां कहीं भी वो गए, मतलब जहां भी गए वहां उनका जो स्वागत है वो किया गया। और we went to Agra where we saw the Taj, हम आगरा गए जहां हमने ताजमहल को देखा। क्लियर? तो यहाँ वेयर और वेयर एवर की मदद से एडवर्ब ऑफ प्लेस, और अगर हम सो that लेस्ट की मदद से एडवर्ब ऑफ पर्पस। तो चलिए फ्रेंड्स नोट करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। बात कर लेते हैं एडवर्ब ऑफ रीजन की। रीजन यानी कोई कारण। क्लियर? किसी कारण को बताने के लिए ये एडवर्ब, ये जो कंजंक्शंस हैं यूज होते हैं और पूरी जो Clause है उसको बना देते हैं एडवर्ब Clause. इसमें आपके पास रीजन की बात करें तो जैसे आप कह सकते हैं बिकॉज, सिंस और एज, इनकी हेल्प से हम Clause को एडवर्ब Clause बनाते हैं। जैसे he is very glad, he is very glad because he got a job. वो बहुत खुश है, क्यों खुश है? क्योंकि उसको एक जॉब मिल गई है। Clear? I got the prize from the principal, I got a prize from the principal as I helped a blind man. Clear? कि मैंने एक प्रिंसिपल से प्राइज पाया, क्यों पाया? As I helped a blind man, क्योंकि मैंने एक ब्लाइंड मैन की हेल्प की थी। क्लियर? तो बिकॉज, सिंस और एज की मदद से हम क्या करते हैं, किसी भी Clause को सबॉर्डिनेट Clause बना देते हैं और स्पेशली एडवर्ब Clause. अब बात कर लेते हैं एडवर्ब ऑफ रिजल्ट की, यानी ये बताती है परिणाम को। क्लियर? और इसमें हम यूज करते हैं सो और दैट। क्लियर? जैसे he is so old that he can not walk properly, कि वो इतना बूढ़ा है कि वो प्रॉपरली चल भी नहीं सकता। तो बूढ़ा होने का रिजल्ट क्या हुआ कि वो चल भी नहीं पा रहा। क्लियर फ्रेंड्स? तो एडवर्ब ऑफ रिजल्ट। और अब बात कर लें हम एडवर्ब ऑफ टाइम की। तो टाइम में हमारे पास कंजंक्शंस कुछ ज़्यादा हैं, जैसे आप कह दीजिए as soon as, before, after, यानी एज सून एज की बात कर रहे हैं तो इसका नेगेटिव भी यूज होता है, जिसको आप कहते हैं नो सूनर। क्लियर? तो as soon as, no sooner, before और आफ्टर, या वाइल और व्हेन भी इसमें हम यूज करते हैं, वाइल, व्हेन। क्लियर? तो इनकी मदद से हम क्या करते हैं, ये है एडवर्ब ऑफ टाइम का ये सेगमेंट है, हमें मिल जाता है Clause में। क्लियर फ्रेंड्स? जैसे आप कह दीजिए कि as soon as the baby heard the noise he got up, कि जैसे ही बच्चे ने शोर सुना वो बैठ गया, वो उठ गया। क्लियर फ्रेंड्स? तो यहाँ क्या है, एज सून एज, ज्यों ही, और अगर हम नेगेटिव में यूज करते हैं तो नो सूनर देन को हम लगा देते हैं। इसका नेगेटिव आप यूज कीजिए, no sooner did the baby hear the noise than he got up. और बिफोर और आफ्टर के हेल्प, अ, यूज से भी आप इसको बना सकते हैं। जैसे ही केम before his father came. Clear? He came before his father, यानी वो क्या कब आया, अपने फादर से पहले आया। क्लियर फ्रेंड्स? और आई रीच्ड द स्टेशन, मैं स्टेशन पहुंचा, after the train had departed. और कब पहुंचा मैं, जब ट्रेन चली गई उसके बाद मैं कहाँ, स्टेशन पर पहुंचा। तो यहाँ आफ्टर, बिफोर या आपको while, when, as soon as, no sooner, इनकी हेल्प से हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एडवर्ब ऑफ टाइम का हम यूज़ कर रहे हैं। क्लियर? तो फ्रेंड्स एडवर्ब ऑफ जो एडवर्ब है यहाँ जो हम सीख रहे हैं, अ, कौन सी एडवर्ब, सबऑर्डिनेटिंग Clause बनाने के लिए हमें यहाँ ज़रूरत पड़ी एडवर्ब Clause की। तो ये एडवर्ब Clause और उसके वेरियस काइंड्स हमने सीखे, वेरियस यूजेस हमने सीखे। आई होप अब जो एडवर्ब है वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आपको हो गई होगी। हुई है कि नहीं हुई है कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। और मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में किसी और नए टॉपिक के साथ। And now thanks for watching this video.